अभी का मौसम ऐसा है कि ढेर सारी सब्जियाँ मार्केट में आती है और मॉर्निंग में लगता है कि हर दिन पराठा खा के एकदम बोर सा लगने लगता है, तो लगता है नहीं कुछ अलग बनाया जाए, कुछ हटके बनाया जाए, क्योंकि ऐसे तो नॉर्मली हम लोग पराठा सब्जी ही बनाते हैं नाश्ते में। तो फिर आज मैं एकदम डिफरेंट यूनिक नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो आज हम मैं इस नाश्ते को बनाऊंगी मूली से। उसके लिए क्या करना है, तीन पीस जैसे मूली ले लेना है, मूली का छिलका छील लेना है पिलर से, क्योंकि बहुत बार ना मिट्टी होता है उसमें। और अब इसको पतले पतले लंबे में काटना है। लंबे में इसलिए काट लेना है ना कि उबालने में आसानी होगी, और यदि बड़े बड़े पीसेस में आप रख दोगे तो उबलने में टाइम ज़्यादा लगता है। मैं तीन परिवार के हिसाब से बना रही हूँ, इसलिए तीन मूली ली हूँ, तीन मूली इनफ है। आप अपने फैमिली के अकॉर्डिंग मूली की क्वांटिटी को रखें। यदि ज़्यादा बना रहे हो तो थोड़ा सा ज़्यादा रखें, क्योंकि ज़्यादा ना रहता है मूली तो ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो बहुत बारी मूली को आप कुकर में डाल के जब उबालोगे ना तो बहुत कोई बोलेंगे क्या स्मेल आ रही है, अच्छी नहीं लग रही है। लेकिन जब इसका नाश्ता बनता है तो पता ही नहीं चलता है कि इसमें मूली है, इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इसमें क्या करना है, मूली को गलने के लिए थोड़ा सा नमक डाल देना है, थोड़ा सा पानी भी डालना है, क्योंकि पानी डालेंगे ना क्योंकि हमें पानी की बाद में ज़रूरत पड़ेगी, तो थोड़ा सा ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। मीन्स चम्मच से बोलो तो चार पाँच चम्मच बस। अब ढक्कन बंद करके दो सीटी लगाना है। दो सीटी में अच्छी तरह से एकदम सॉफ्ट हो जाएगा मूली। तो दो सीटी हो गया है तो ढक्कन खोल लेते हैं आप। तो पूरी अच्छी तरह से मूली गल चुका है, घुलना नहीं चाहिए, खड़ा खड़ा ही रहेगा ना तो ज़्यादा अच्छा है, यदि घुल जाएगा ना तो उतना ज़्यादा टेस्टी नहीं लगेगा। तो जैसे आप हाथ से प्रेस करेंगे ना तो एकदम अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा, कट जाएगा एकदम आसानी से। तो बस अब इसी फॉर्म में हमें चाहिए। तो मूली को क्या करना है, एक बड़े बर्तन में, मैं तो कढ़ाई ले ली हूँ, आप कढ़ाई भी ले सकते हो, कोई बड़ा बर्तन ले लेना है नॉर्मली, लेकिन कढ़ाई रहेगा तो ज़्यादा बढ़िया है। उसमें क्या करना है, एक कप चावल का आटा डाल देना है, ऐसे ही, गैस पे नहीं चढ़ाना है, स्टार्टिंग में ऐसे ही आप डाल दो। तो बस बड़े साइज़ का कप से मैं एक कप ली हूँ, और ऐसे छोटे कप से बोलोगे तो डेढ़ कप है ये चावल का आटा। तो अब इसमें डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो अब इसमें थोड़ा सा डाल देंगे अजवाइन, अजवाइन का टेस्ट भी अच्छा आता है, और थोड़ा सा मंगरेला डालना है, मंगरेला का भी टेस्ट इसमें बहुत जाता है। और एक कटी हुई हरी मिर्ची, तीखा तो आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब मैं थोड़ा सा तीखा बना रही हूँ इसलिए तीखी वाली मिर्ची एक पीस डाली हूँ। तो अब क्या करेंगे, अब इसे गैस के ऊपर चढ़ा देंगे और चढ़ा के अच्छी तरह से क्या करना है, स्पैचुला लेना है, स्पैचुला से इस तरह से पहले मिक्स करके चलाना है। तो स्टार्टिंग में पहले अच्छी तरह से ना चावल का आटा ना मूली के ऊपर कोट हो जाएगा। तो देखिए कोट हो गया, एक दो बार मैं चला ली। अब क्या करना है, अब लेना है मैशर, जो मैशर होता है ना वो, अब मैशर से इसकी कुटाई कर देनी है। ध्यान से करनी है क्योंकि कढ़ाई में पॉलिश रहता है ना, तो ज़्यादा आप करोगे ना तो पॉलिश उठ जाएगा, तो हल्के हल्के हाथ से करना है।
और क्योंकि मूली तो पूरा गला हुआ है तो गला हुआ मूली रहने के कारण क्या होता है कि आप हल्का सा हाथ से प्रेस करोगे ना तो आसानी से ये पूरा मैश हो जाएगा। और मूली में पानी भी है तो पानी भी डालने की ज़रूरत नहीं है, एकदम डो के फॉर्म में आ जाएगा। तो एकदम डो के फॉर्म में आ गया। तो अब थोड़ा देर इसी तरह से पकाना है कि चावल का आटा ना थोड़ा सा पक जाए, डो के फॉर्म में आ जाए, नहीं तो थोड़ा सा सख्त ये बनेगा।
तो अभी पूरी अच्छी तरह से।
एकदम डो के फॉर्म में आ गया है, सख्त भी हो गया है। तो आप इसे क्या करेंगे, निकाल लेंगे एक बर्तन में कि थोड़ा सा ठंडा हो जाए, या फिर इसी में भी छोड़ सकते हो कि ठंडा होने के लिए थोड़ा सा। इसमें मूली ना कुछ बड़े बड़े पीसेस भी हैं जो मुंह में आएगा ना तो अच्छा लगेगा खाने में। तो देखिए लगभग लगभग ये पूरा अच्छे से ठंडा हो चुका है। जैसे हाथ में ले रहे हैं तो हाथ में मीन्स सहन हो जा रहा है, डो के फॉर्म में आ गया है, एकदम मुलायम हो गया है। तो मैं क्या करी, एक बड़े बर्तन में निकाल ली हूँ कि अच्छी तरह से इसे मसलना है। तो मसलने से पहले थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल देंगे। धनिया पत्ती इसलिए मैं डाल रही हूँ कि देखने में सुंदर लगता है, क्योंकि मूली का है ना तो इसमें धनिया पत्ती का टेस्ट उतना ज़्यादा नहीं आता है। तो इस तरह से अच्छी तरह से मसल मसल के मिक्स करना है। तो हमारे यहाँ तो इसे मुरौरी कहते हैं कि मूली का मुरौरी है, बहुत ही मतलब ठंड में बनाया जाता है, अच्छा लगता है खाने में, टेस्टी लगता है, अच्छा नहीं बहुत ही टेस्टी। तो आपके यहाँ इसे क्या कहा जाता है या फिर आप इस रेसिपी को क्या नाम देना पसंद करेंगे, मुझे कमेंट करके बताएं। तो देखिए डो के फॉर्म में आ गया है ये। तो अब क्या करना है, अब हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेना है, क्योंकि मूली रहने के कारण ना थोड़ा सा चिपचिपापन आ जाता है, चिपकता है हाथ में। तो इस तरह से मीन्स छोटे छोटे साइज़ की लोइयाँ बनाएंगे, हल्का हल्का हाथ से इस तरह से गोल कर लेंगे। गोल करने के बाद इस तरह से प्रेस कर लेंगे हल्का सा पतला। आप चाहे तो ना चकला बेलन में बेल भी सकते हो हल्का सा इसमें सूखा आटा लगा के, तो लेकिन मैं बेल नहीं रही हूँ, मैं थोड़ा मोटा मोटा ही बना रही हूँ इस तरह से। तो बाकी का भी सेम एक बार में ढेर सारा बना के रख लो, फिर फ्राई करने में बहुत ही आसानी होती है। तो मैं जल्दी जल्दी ना कढ़ाई में तेल डाली और गरम करने के लिए चढ़ा चुकी थी, क्योंकि सब नाश्ता करने के लिए बैठे हुए थे, तो मेरे को जल्दी जल्दी देना था बना के। तो बस एक एक पीस करके इस तरह से डालते जाना है, डाल के पलट पलट के गोल्डन होने तक फ्राई करना है, एकदम क्रिस्पी हो जाता है। और चावल का आटा डला हुआ है तो तेल भी नहीं सोक करता है। तो आप एक बार में दो पीस तीन पीस भी बना सकते हो। एकदम कलर आ गया है, बहुत ही सुंदर गोल्डन कलर का हो गया है, क्रिस्पी भी हो गया है। तो आप इसे निकाल लेते हैं और बाकी का भी सेम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। तो चटपटा सा हेल्दी सा नाश्ता बन के रेडी हो गया। आज मैं सुबह हरा मूंग होता है ना, उसकी सब्ज़ी बना रखी थी, उसी के साथ आज मैं सर्व करूँगी। आप आलू की सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं या कोई और भी सब्ज़ी के साथ, सब्ज़ी के साथ ये ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो मैं आपको एक एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ, ऊपर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।